Good morning students. Murshidkuli Khan के बारे में हम लोग नाम सुने हैं हिस्ट्री में, लेकिन ये Murshidkuli Khan का सबसे जो इम्पोर्टेंट काम क्या है, बंगाल के अगर हिस्ट्री को हम लोग देखेंगे, बंगाल के हिस्ट्री में Murshidkuli Khan का जो इम्पोर्टेंस है बहुत बड़ा है, क्योंकि इनकी हाथों से ही बांग्ला में नवाबी जो शासन है वो शुरुआत हो हुआ था। तो पहले Murshidkuli Khan के बारे में एक दो लाइन सुन लेते हैं कि मुर्शिद खान, Murshidkuli Khan जो थे वो साउथ से थे। आ, उनका पहला नाम था मोहम्मद हादी। और भी डिटेल्स है, हम नहीं जाना चाह रहे हैं। तो मोहम्मद हादी उनका पहला नाम था। औरंगजेब के टाइम में इनको, इनको इकोनॉमी का बहुत बड़ा नॉलेज था, तो इसीलिए क्या, क्योंकि लैंड रेवेन्यू के बारे में इनको बहुत पहले से काम कर चुके थे। और 1710 में औरंगजेब ने इनको बंगाल में भेजा था दीवान बना के, बंगाल का दीवान बना के। तो दीवान जो होते थे वो जो ट्रेजरी डिपार्टमेंट का हेड होता था, ये तुम लोगों को समझ में आना चाहिए। और सूबेदार जो होते थे वो थे स्टेट्स का हेड। तो दीवान है बंगाल का, 1710 में भेजा था। और मोहम्मद हादी को औरंगजेब ने टाइटल दिया थे मुर्शिद कुली खान। और ऐसा कहा गया है कि बीच में बहुत सारे हिस्ट्री के बारे में इधर उधर के पता चलता है कि यहाँ से फिर उनको हैदराबाद भेजा गया। और फिर जब मुगल बादशाह फारूक सियर बने 1717 में, फिर वहाँ क्या हुआ, फिर Murshidkuli Khan को फिर बंगाल में लेके आना, ले, ले आए फारूक सियर, और दीवान भी बनाया और सूबेदार भी बनाया। तो 1717 में एक दो पोस्ट एक व्यक्ति को दिया गया था, वो है Murshidkuli Khan। और उसी के उन्होंने फिर ढाका के राज, इनका जो ऑफिस था वहाँ से शिफ्ट करके मुर्शिदाबाद, जिसको मुर्शिदाबाद का पहले नाम था, तो उन्होंने मुर्शिदाबाद में शिफ्ट किए। पर बस, और इसी के साथ साथ मुर्शिदाबाद से उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन के काम शुरू किए। तो Murshidkuli Khan को बंगाल की हिस्ट्री में क्यों जाना जाता है? Murshidkuli Khan के मेन जो काम है वो लैंड रेवेन्यू सिस्टम्स को अच्छे किए थे। Land revenue systems Murshidkuli Khan, पहले जान लेते हैं कि Murshidkuli Khan को, आ, Murshidkuli Khan से पहले बंगाल का लैंड रेवेन्यू सिस्टम क्या है, आ, मतलब क्या था। Murshidkuli Khan से पहले लैंड रेवेन्यू सिस्टम्स में क्या था कि गवर्नमेंट की, आ, हम लोग जानते हैं बंगाल का लैंड बहुत ही फर्टाइल है, बहुत ही खेती बाड़ी होता है यहाँ से, अभी भी होता है, टैक्स बहुत आता था पहले पहले, लेकिन आ, औरंगजेब के टाइम में बहुत सारे ऐसा हुआ कि जो टैक्स आना चाहिए था वो नहीं आ रहे थे, और जो भी गवर्नमेंट का लैंड था, जो खास जमीन थे, जिसको टर्म में, हिस्टोरिकल टर्म में खलीसा जमीन कहा जाता था, उस जमाने में मौर्यन मुगल प्रशासन में जो नौकरी करने वाले थे उसको जगीर दे दिया गया था, सरकारी जो खास जमीन है। और इसके चलते क्या हुआ, जो गवर्नमेंट का जो जो सोर्स है उसका नाम था सईद, और मतलब सोर्स केवल मात्र सईद और जो मतलब ट्रेड से जो शुल्क आते थे बस वही में रह गया, लेकिन लैंड रेवेन्यू आना बंद हो चुका था। दूसरी बात यह है कि बंगाल में जो लैंडलॉर्ड, पुराना लैंडलॉर्ड थे, वो क्या करते थे, वो अपने आप टैक्स कलेक्ट करते थे, लेकिन ये टैक्स सही ढंग से मुगल प्रशासन में भेजते नहीं थे, मतलब ट्रेजरी में भेजते नहीं थे। और तीसरी बात ये है कि ये मुगल जो हमारे बंगाल के जो लैंड लैंड है उसमें नापा नहीं गया था बहुत दिन से, मतलब कितना ज़मीन है, क्या कितना टैक्स आएगा, इसके बारे में थोड़ा सा भी नॉलेज जो भी दीवान या सूबेदार आते थे उनको ये नॉलेज नहीं था। तो इसलिए बहुत सारे जमींदार क्या करते थे, टैक्स में छूट ले लेते थे, क्योंकि वो किसी के पास हिसाब ही नहीं है कितना ज़मीन किसके पास है। और चौथी बात ये है कि जो भी गवर्नमेंट के ऑफिसर्स थे, जमींदार से या उनके जो वर्कर्स थे या जो टैक्स कलेक्ट करते थे, बहुत ही करप्शन वाले थे। ऐसे इसलिए करप्शन अगर कर, कर्मचारी रहेंगे तो टैक्स कलेक्शन होना बहुत ही दिक्कत हो जाता था। और लास्ट में ये स्थिति ये था कि जमींदार जो थे वो मुस्लिम्स ज़्यादा थे, और ये मुस्लिम्स होने के कारण जो सूबेदार होते थे बंगाल के वो एक्शन नहीं ले पाते थे, क्योंकि वो लोग काम नहीं करते थे, पैसे मार लेते थे, ऐसा स्थिति बना हुआ था। तो Murshidkuli Khan जब बंगाल के सूबेदार या ना पहले दीवान बने, फिर उसके बाद सूबेदार बने। 1717 में दीवान और सूबेदार जब बने तो उन्होंने ये डिसीजन लिया कि सब जो जमीन है जागीर के अंडर में, मतलब पूरे बंगाल का जो जमीन है उन्होंने पूरी तरह से गवर्नमेंट का जो खास जमीन है वो उन्होंने इकट्ठा किए और नापे कितना जमीन है बंगाल में। पहला काम उन्होंने किए। और दूसरा काम ये बात है, ये है कि जो जमींदार के पास जो जमीन थे उस, उसको क्या किए, उन्होंने तय किया कि जगीर जगीरदार जो है उनको नीलामी में दे देंगे वो जमीन, आ, क्योंकि Murshidkuli Khan को पता था जमींदार लोग पैसा मार रहा है। तो जगीरदार को क्या किए, उन्होंने ये बताया कि कितना टैक्स आ सकता है जमीन से, और उनको ये लिखवा के ले लेता था, जैसे इसको बोला जाता था जमीन, लिखवा के ले लेता था कि आप इतने, ये यहाँ ये जमीन है, आप यहाँ ये जमीन से इतना पैसा हमको भेजेंगे। तो ये जो कंसेप्ट है, माल मतलब ट्रेजरी राजस्व, और जमीन मतलब जो है अंगीकार, मतलब जो वो लिखित रूप में दे देना है। तो ये सिस्टम को कहा जाता था माल जमीनी। तो माल जमीनी सिस्टम्स का जनक किसको माना जाएगा? Murshidkuli Khan को। ये शॉर्ट क्वेश्चन आता है, बहुत सारे एग्जाम में भी पूछा जाता है। और इसके बाद क्या हुआ, ऐसा नहीं है कि जो जमींदार के जमींदार के लोग जो थे बंगाल में उन लोगों का जमीन चला गया, ऐसा नहीं है, वो उसके ऊपर जागीरदार को बिठा दिया गया। अब इनडायरेक्टली हम लोग ये बोल सकते हैं कि जमींदार का जो इंपॉर्टेंस है बंगाल में उसका धीरे धीरे इंपॉर्टेंस कम होता गया, मतलब कम ही हो गया, जागीरदार क्योंकि उसके ऊपर आ चुका था।
अब और, और भी बहुत सारे स्टेप्स बंगाल में लिया गया था, जैसे जो भी पुराना जमींदार थे उनको घर कैसे चलाना है, क्योंकि उनका घर था, जमीन आ, मतलब स्टेटस मेंटेन कर रहा था। तो Murshidkuli Khan ने क्या किया, और अलग जगह से जो टैक्स आते थे, जैसे मान लो अनकल्टिवेटेड लैंड, जिसको मतलब जो जमीन में खेती बाड़ी ज़्यादा नहीं होता था वहां से एक टैक्स आता था, नान कर। और दूसरा ये कि जंगल से जो टैक्स आता था, जंगल कर जो वन कर हम लोग बोलते हैं, और जो वाटर टैक्स, वो सिर्फ बोला कि इस यहाँ से जो टैक्स आ रहा है आप लोग इसी को लेके अपना जीवन धारण कर लीजिए। और चौथी बात यह है कि Murshidkuli Khan ने एक बहुत ही बड़ा फैसला लिया, क्योंकि इनको पता था जो मुस्लिम जमींदार थे मुगल बादशाह के दौरान, मतलब Murshidkuli Khan से पहले आ, वो लोग पैसा नहीं देते थे क्योंकि इनके स्टेप मुस्लिम्स थे ज़्यादा, तो आ, आ, मतलब पैसे मार लेते थे, या मुस्लिम होने के कारण गवर्नमेंट इनके स्टेप्स को भी कोई भी अगर ये लोग गलती करते हैं तो कोई भी स्टेप्स नहीं लेते थे। तो इसके चलते क्या किए कि ज़्यादातर हिंदू लोगों को ये इजारादार दिया गया, इजारादार के रूप में ज़मीन दिया गया था, क्योंकि Murshidkuli Khan का मानना ये था कि ये लोग डरते हैं और ऑनेस्ट होते हैं, मतलब ये टैक्स कलेक्शन बहुत अच्छा होगा, इसीलिए इन्होंने ये स्टेप्स लिए थे। और सबसे बड़ी बात, टैक्स ऐसे ही यूं ही नहीं बोल दिए थे कि इस जमीन से ऐसा टैक्स आएगा, पहले उनको नापा गया, जरीब किया गया था, फिर उसकी प्रोडक्शन के हिसाब से उस जमीन के ऊपर टैक्स डाला गया था। पांचवी बात यह है कि Murshidkuli Khan ने ऐसा नहीं है कि टैक्स, अब तो टैक्स तो इजारादारी सिस्टम, मालजमीनी सिस्टम को इंट्रोड्यूस कर दिए, लेकिन टैक्स सही ढंग से आए, इसलिए उन्होंने बहुत ही कठोर तरीके से टैक्स कलेक्ट करना शुरू किए थे। जो लोग टैक्स नहीं देते थे, माने मतलब गलती करते थे, उनको दीवानी ऑफिस में बुलाया जाता था, बहुत तरह के ऐसा ऐसा बोला गया कि बहुत तरह के बड़ा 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 पनिशमेंट देते थे, ऐसा पैर लटका के देते थे, खाना पीना नहीं देते थे, बंद अंधकार घर में बंद कर देते थे, बहुत सारे ऐसा कहा गया है। अब Murshidkuli Khan के और भी रूप हम लोग देखते हैं कि ऐसा नहीं है कि जो खेतीबाड़ी करने वाले किसान होते या तो उनको नहीं छूट दिया जाता था, सूखा पड़ गया, बाढ़ आ गया, तो उसमें बहुत सारे टैक्स के मुकूफ की व्यवस्था भी थे, और तकावी ऋण जो एडवांस रुपए दिया जाता था गवर्नमेंट की ओर से, उसका भी बंदोबस्त था इस, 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 इस दौरान। उन्होंने टैक्स कलेक्शन की सुविधा के लिए पूरे बंगाल को तेरह चकला मीन्स प्रोविंस में बांटे थे, और जो बड़ा बड़ा जमींदार थे उसको छोटा छोटा जमींदार थे उसको जोर लगा के बड़ा जमींदार बना दिए थे। ऐसा कहा गया है कि बांग्ला में छह और बिहार में तीन जमींदारी सिर्फ उन्होंने जोर के बना दिए थे, मतलब इतने सारे जमींदार को नहीं रखना है। तो अब आते हैं इंपॉर्टेंस के, इसका इंपॉर्टेंस क्या हुआ है। पहला इंपॉर्टेंस ये है, मालजमीनी सिस्टम्स के इंट्रोड्यूस करने के बाद गवर्नमेंट के टैक्स कलेक्शन में बढ़ोतरी आया था, तेरह परसेंट की बढ़ोतरी बोला गया है।
दूसरी बात यह है कि Murshidkuli Khan के चलते जो बंगाल का पुराना जमींदारी सिस्टम्स था वो पूरी तरह से खत्म हो चुका था। और बंगाल में क्या हुआ, टैक्स कलेक्शन में बहुत ही चुस्ती फुर्तीलापन दिखा गया, क्योंकि जो भी जमींदार वो पूरी तरह से जमींदारी को पूरी तरह से तोड़ दिए थे उन्होंने। और ऐसा कहा गया है कि मुस्लिम्स जमींदार के कम होने के कारण टैक्स सिस्टम्स में बहुत ही सिस्टम्स में बहुत ही स्मार्टनेस आ गया था। और ऐसा भी कहा गया कि इससे पहले Murshidkuli Khan से पहले ये एक सूबेदार आते थे दिल्ली से, आगरा से, दीवान भी आते थे दिल्ली आगरा से। अब क्या हुआ, एक सूबेदार दीवान एक ही पद एक व्यक्ति को मिल रहा है, तो Murshidkuli Khan के चलते इसलिए क्या हुआ, बंगाल के जो जमींदार थे और जागीरदार थे और जो भी है जनगण भी थे, उनको कॉन्फिडेंस मिला कि एक ही आदमी है। और अब क्या हुआ कि सिस्टम्स आत्मविश्वास बोलते हैं ना, बंगाल की जो जनगण थे, हालांकि इसका एक करोड़ रुपए बंगाल मुगल बादशाह को देते थे Murshidkuli Khan, इसके चलते क्या हुआ बंगाल में बहुत सारे इकोनॉमिकली क्राइसिस भी शुरू हो चुका था। लेकिन आ, हम लोग कुल मिला के ये बोल सकते हैं Murshidkuli Khan के दौरान बंगाल का इकोनॉमी सिस्टम्स बहुत ही बहुत ही अच्छा हो चुका था। तो वीडियो यहीं के पर ख़त्म करते हैं, आशा करते हैं तुम लोगों को थोड़ा बहुत मदद मिला होगा। बार बार देखते रहो और ये हम बताते हैं कि बुक पढ़ते रहो, टेक्स्ट बुक सब मिलेगा, टेक्स्ट बुक के बिना कुछ नहीं होता है। Thank you video देखने के लिए।